तो चैनल आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है। मित्रों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि विद्यालय के समस्त छात्रों से संबंधित डिटेल को हमें UDISE plus पोर्टल पर फीड करना है। तो आज के वीडियो में हम ये समझने वाले हैं कि यदि हमसे UDISE plus पोर्टल का पासवर्ड मिस हो गया है या आप कहीं से भूल गए हैं तो आप उसका पासवर्ड कैसे पता करेंगे, ये वीडियो उससे संबंधित होने वाली। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो मित्रों, सबसे पहले हम पोर्टल को ओपन कर लेंगे। पोर्टल को ओपन करने के लिए हमें पोर्टल की जो वेबसाइट है udise plus dot G O V dot in, इसको हम लोग किसी भी ब्राउजर में ओपन कर लेंगे। ये पोर्टल हमारे सामने ओपन हो गया है। अब देखिए यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम लोगों को जाना है लॉगिन वाले ऑप्शन पर, हम लोगों को टैप कर देना है। लॉगिन वाले ऑप्शन पर जैसे ही हम लोग टैप करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर profile and facilities, teacher module और रिपोर्ट मॉड्यूल करके कुछ ऑप्शंस ओपन होकर आ जाते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम लोगों को जाना है प्रोफाइल एंड फैसिलिटीज़ वाले ऑप्शन पर टैप कर देना है। जैसे ही हम लोग इस वाले ऑप्शन पर टैप करेंगे इस प्रकार की इन्फॉर्मेशन हमारे सामने ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ हम लोगों को यहाँ पे कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे यूजर आईडी आपसे मांगेगा, फिर पासवर्ड मांगेगा, कैप्चा मांगेगा और यहाँ पर देखिए लॉगिन दिखा है, या हम लोगों को पासवर्ड अपना ज्ञात करना है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर देखिए सब लॉगिन के सबसे नीचे लिखा हुआ फॉरगॉट पासवर्ड, इसके ऊपर हम लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे हम लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे इस प्रकार की विंडो ओपन होकर हमारे सामने आ जाएगी। अब सबसे पहले आपसे आपकी जो यूजर आईडी वो आपको यहाँ पर फिल करने के लिए मांगते हैं। उसके बाद में जो आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है पोर्टल पर, वो रजिस्टर मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर फिल कर देना है। रजिस्टर मोबाइल नंबर फिल करने के पश्चात जो ये एक कैप्चा आ रहा है, कैप्चा को आप यहाँ पर इस वाली ऑप्शन में फिल कर देंगे। उसके बाद ये सबमिट वाली बटन पर आपको टैप कर देना है। ऐसे ही आप सबमिट वाली बटन पर टैप करेंगे इस प्रकार की विंडो ओपन होकर आ जाती है। इसमें यहाँ पर लिख के देता है password reset successfully and send to your registered mobile number and email ID. जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसके ऊपर ये आपका जो रीसेट पासवर्ड वो आपको सेंड कर देगा और साथ ही साथ जो आपकी ईमेल आईडी है उसके ऊपर आपका ये पासवर्ड सेंड कर देगा। तो यहाँ से आप तुरंत ही जैसे ही आपको पासवर्ड मिल जाएगा, इसके बाद यहाँ पर देखिए क्लिक here to login लिखा हुआ है। जैसे ही आपको पासवर्ड मिल जाएगा तुरंत ही आप इस वाले ऑप्शन पर टैप करके अपने आप को पुनः से लॉगिन कर पाएंगे। मित्रों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। यदि आप UDISE plus पोर्टल पर छात्रों की फीडिंग कैसे करेंगे इसको आप देखना चाहते हैं तो आपको उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर आसानी से देख सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग मित्रों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में।